iPhone 13 Pro in 2024 guys अगर आप iPhone सेकंड हैंड परचेज़ करने की सोच रहे हो तो 13 प्रो मॉडल जो है ना वो कैसा फ़ोन रहने वाला है मैं आपको इस video में बताऊंगा। इस फ़ोन के दो मैंने बहुत बड़े कॉन्स देखे हैं जो प्रॉब्लम्स हैं, और बाकी के सारे के सारे प्रोज़ ही हैं। सो वो प्रोज़ कौन से हैं और कॉन्स कौन से हैं इस video में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हो ये जो मैंने फ़ोन लिया था नया बाय किया था, और अब जो है इसको ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो से ढाई साल होने वाले हैं। सो अभी ये फ़ोन की परफॉर्मेंस कैसी है, ये फ़ोन के कैमरास कैसे हैं, बैटरी कैसी है और बाकी सब चीज़ें कैसे काम कर रही हैं मैं आपको इस video में बताऊंगा। सो स्टार्ट करते हैं इस video को। सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के आउटर डिज़ाइन की। सो दोस्तों फ़ोन इतना हैंडी और इतना मजबूत लगता है कि किसी के सर पर मारूँ तो उसका सर फूट जाएगा। और फ़ोन जो है ना वो बिल्कुल आ, कह सकते हो नॉर्मली कि काफ़ी भारी लगता है, मजबूत फ़ोन महसूस होता है। और यहाँ पर इसकी प्रो मॉडल की जो साइड्स हैं ना वो शाइनी रहती हैं। आप इसमें चार कलर वेरिएंट देख सकते हो, जैसे ब्लैक, वाइट, सिल्वर और ब्लू और गोल्ड। सो जैसे कि सिल्वर और जो वाइट है ना वो एक ही है। सो, यहाँ पर मेरे पास गोल्ड वेरिएंट है और मैंने रिसेंटली ही अपना फ़ोन तोड़ दिया है, जस्ट ड्रॉप कर, मतलब बहुत बुरा गिरा था। सो बहुत हैवी इम्पैक्ट पड़ा था, इसी कारण सिर्फ बैक टूटी है और बाकी फ़ोन की बिल्ड क्वालिटी देख लो, साइड पे कुछ नहीं हुआ, स्क्रीन को कुछ नहीं हुआ, बच गई स्क्रीन। अगर स्क्रीन टूट जाती तो फ़ोन का खर्चा बहुत आना था। सो फ़ोन मजबूत है, एप्पल की क्वालिटी है, आप साफ साफ देख सकते हो। एक्चुअली ये बैक काइंड ऑफ एक्सीडेंट में क्रैक हो गई है। वैसे तो फ़ोन बहुत बार ड्रॉप हुआ था और बैक भी नहीं टूटी और फ़ोन भी सेव्ड रहा था। अब बात करते हैं डिस्प्ले की। इस फ़ोन की जो डिस्प्ले है ना वो 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले है, मतलब स्मूदेस्ट प्रो मोशन डिस्प्ले। आपको इससे बढ़िया एप्पल की डिस्प्ले देखने को नहीं मिल सकती। जैसे कि 120 हर्ट्ज़ की बात कर रहा हूँ, इससे ज़्यादा हर्ट्ज़ एप्पल ने अभी तक रिलीज़ नहीं किए। 14 Pro, 15 Pro Max series में भी यही डिस्प्ले आती है, जस्ट वो जो है ना वो ज़ीरो हर्ट्ज़ से लेकर 120 हर्ट्ज़ तक चलती है, ये 60 हर्ट्ज़ से 120 हर्ट्ज़ तक जाती है। सो यहाँ पर आप गाइस चेकआउट कर सकते हो, डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत शानदार है। सनलाइट में फुल ब्राइटनेस करोगे तो आपको बड़े आराम से विजिबिलिटी मिल जाएगी। उसी के साथ साथ अब मैं बात करता हूँ कैमरास की। इस फ़ोन में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और कैमरा लेंस इतने बड़े बड़े हैं कि वो काइंड ऑफ बहुत दूर से ही काइंड ऑफ अट्रैक्टिव लगते हैं। यहाँ पर कैमरास की बात करूँ, क्वालिटी एक नंबर है, कोई कमी नहीं आने वाली। आपको 13 प्रो में, 13 प्रो मैक्स में माइक्रो कैमरा मोड भी देखने को मिल जाएगा। ये बटन आपको देखने को मिल जाएगा, इससे आप मैनुअली माइक्रो मोड ऑन या ऑफ कर सकते हो।
यहाँ पर आपको तीन कैमरा ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, वाइड एंगल, वन एक्स और थ्री एक्स। पोर्ट्रेट मोड भी आपको वन एक्स और थ्री एक्स में देखने को मिलेगा, जो कि बिल्कुल डी एस एल आर वाली फ़ोटोज़ लेगा। सिनेमैटिक मोड आपको इसी फ़ोन से देखने को मिलेगा और आप वन एक्स और थ्री एक्स पर सिनेमैटिक वीडियो शूट कर सकते हो। वीडियो की क्वालिटी आप फोर के एट सिक्सटी एफ पी एस तक लेके जा सकते हो और प्रोरेस और प्रोरो फोटोज़ वीडियोस क्लिक कर सकते हो। स्लो मोशन भी आप point five X, one X और थ्री एक्स पे क्लिक कर सकते हो H D at two forty F P S पर। कैमरा क्वालिटी बहुत शानदार है। यहाँ पर आप इस डिस्प्ले की नॉच देख सकते हो, कुछ छोटे से साइज़ की है और फेस आईडी एक नंबर है। इस फ़ोन में आपको डॉट प्रोजेक्टर टू डॉट ओ वाली सीरीज़ का देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि आपको इसमें डॉट प्रोजेक्टर जो है ना वो सेकंड जनरेशन का है। इससे आपका मास्क पहनने पर और सनग्लासेस लगाए पर आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। सो, बैटरी की जो प्रॉब्लम है ना इस फ़ोन में सबसे ज़्यादा है। अगर आप एक सेकंड हैंड फ़ोन ले रहे हो iPhone 13 Pro, आपको इसमें बैटरी की प्रॉब्लम आने वाली है। इस फ़ोन में मेरे को आठ से नौ महीने यूज़ करने के बाद में, जब मैंने नया बाय किया था, आठ से नौ महीने के बाद में बैटरी की प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई थी। मतलब बैटरी हेल्थ ड्रेन होना शुरू हो गया था। I don't know क्यों, लेकिन एप्पल का जो सॉफ्टवेयर है ना वो इसे ऐसे ही रख रहा है। मुझे ऐसा लगता है क्योंकि बैटरी का साइज़ छोटा है, डिस्प्ले 120 हर्ट्ज़ मांग रही है, पावर एफिशिएंट नहीं है, सो इसी कारण एप्पल ने इस फ़ोन की बैटरी जल्दी ड्रॉप हो रही है। सो, यहाँ पर मेरे फ़ोन की बैटरी हेल्थ लिटरली 69% हो गई है और मैं इसे अभी भी इससे निचोड़ निकाल रहा हूँ। सो, अभी इसको मैं फ़ोन को चेंज नहीं करने वाला, ये एज अ प्राइमरी डिवाइस है मेरा, सो मैं इसको अभी भी यूज़ करूँगा अगले साल तक। सो, यहाँ पर फ़ोन की परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं है, आपको 90 एफ पी एस पबजी पर देखने को मिलेंगे। और अगर आप बाय करना चाहते हो 13 Pro को, मैं आपको रिकमेंड करूँगा 13 Pro Max को बाय करो। इस फ़ोन को बाय तो ही करो अगर आपको हैंडी फ़ोन पसंद है। अगर आप मैक्स फ़ोन बाय कर सकते हो, उसमें आपको डिस्प्ले भी बड़ी देखने को मिलेगी, सेकेंडली उसमें बैटरी भी बड़ी होगी, सो फिर इस फ़ोन में कोई कमी नहीं रह जाएगी। So this was the video for iPhone 13 Pro. कैसी लगी? Do let me know in the comment section. Thanks for watching guys, thank you so much.